अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे बहुत ही आसान मेथड से बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी। हम बनाएंगे dahi ke sholey। दही की फिलिंग के साथ ये स्नैक बनाया जाता है, टेस्टी भी होता है और हेल्दी भी होता है और हर किसी को पसंद भी आता है। तो चलिए देख लेते हैं इसको हम कैसे बनाएंगे। Dahi ke sholey बनाने के लिए सबसे पहले हमें हंग कर्ड तैयार कर लेना है। तो मैंने पहले से ही तैयार कर लिया है। तो इसके लिए मैंने छन्नी के ऊपर दही को रख दिया था और ऊपर से इस तरह से एक बोल रख दिया था और इस पूरे बोल को मैंने फ्रिज के अंदर रख दिया था। ओवरनाइट मैंने छोड़ दिया था। अगर आप ओवरनाइट नहीं छोड़ रहे तो दिन में चार से पाँच घंटे छोड़ दें। इससे क्या होगा, दही के अंदर जो भी एक्स्ट्रा पानी होगा वो छन्नी से निचुड़ कर नीचे वाले बोल में चला जाएगा और आपका गाढ़ा दही बनकर तैयार हो जाएगा। आप यहाँ पर चाहें तो मसलिन क्लोथ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये एकदम गाढ़ा दही है, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। ये देखिए, आप चम्मच को अगर उल्टे पलटेंगे भी ना तो ये बिल्कुल भी गिरेगा नहीं। तो ये हमारा एकदम परफेक्ट हंग कर्ड बनकर तैयार है। इसी तरह का हमें हंग कर्ड चाहिए है, इसी तरह का यानी कि दही चाहिए है dahi ke sholey बनाने के लिए। तो इसको अभी मैं एक बोल में ट्रांसफ़र कर देती हूँ। अब इसमें हम डाल देंगे कुछ मसाले। तो मसाले में मैंने इसमें डाला है आधा टीस्पून भुने हुए ज़ीरे का पाउडर, एक चौथाई टीस्पून काला नमक, एक चौथाई टीस्पून नॉर्मल सादा नमक और आधा टीस्पून काली मिर्च और एक टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च। यहाँ पर नमक मिर्च अपने टेस्ट के हिसाब से भी आप रख सकते हैं। अब इसमें दो से तीन टेबल स्पून डाल देंगे बारीक कटी हुई प्याज और दो टेबल स्पून के करीब डाल देंगे बारीक कटी हुई शिमला मिर्च और दो से तीन टेबल स्पून बारीक कटी हुई गाजर डाल देंगे। आपके पास जो भी सब्जियां आसानी से अवेलेबल हैं वो डाल दीजिएगा, जो नहीं है उनको स्किप कर दीजिएगा। अब यहाँ पर मैंने काफ़ी सारा हरा धनिया डाला है, टेस्ट अच्छा आता है। और दो cheese cube मैं इसमें ग्रेट करके डाल रही हूँ। वैसे तो चीज़ ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इसको डालेंगे तो टेस्ट और थोड़ा सा बढ़ जाता है। अब अच्छी तरह से हमें इसकी मिक्सिंग कर देनी है। चम्मच से ये अच्छे से मिक्स नहीं होगा तो मैं हाथों की मदद से इसको खूब अच्छे से मिक्स कर दूँगी। और ये देखिए, इस तरह का हमारा मिक्सचर रेडी होना चाहिए। बिल्कुल भी किसी भी चीज़ में आपके पानी नहीं होना चाहिए। तो एकदम गाढ़ा सा हमारा मिक्सचर रेडी है dahi ke sholey बनाने के लिए। तो अब हम ले लेंगे bread slice. कोशिश कीजिएगा कि आप ताज़ी ब्रेड लें और इसको हम एक बेलन से थोड़ा सा बेल लेंगे। तो इसको अच्छे से फ्लैट करने के लिए मैं हल्का सा इसके ऊपर पानी स्प्रिंकल कर रही हूँ, जिससे कि ये अच्छे से फ्लैट हो जाएगा। और अगर आपकी जो ब्रेड है बहुत फ्रेश नहीं है, एक आध दिन पुरानी है, तब भी ये जो पानी वाली ट्रिक है ना, इससे आपका जो स्लाइस होता है अच्छे से बिल भी जाता है और फोल्ड भी हो जाता है। अब ये मैंने थोड़ी सी मैदे की slurry बना ली है, एक टेबल स्पून मैदे में एक टेबल स्पून पानी घोल के। तो ये slurry मैंने स्लाइस के किनारों पर लगा दी है। अब एक पॉलीथीन ले लेंगे जिसमें कि हमें इसको फोल्ड करना है। और ये जो मिक्सचर हमने तैयार किया है सेंटर में इस तरह से किनारे लेकिन सेंटर में रखेंगे, थोड़ी सी जगह साइड्स पे छोड़ेंगे क्योंकि हमें इसको चिपकाना भी है। अब पॉलीथीन में इस तरह से रखकर इसको अंदर की तरफ दबाते हुए हम फोल्ड करेंगे, इस तरह से अंदर की तरफ दबाएंगे। और अब हम जैसे कि कपड़ा निचोड़ते हैं या फिर जैसे कि टॉफ़ी रैप होती है, इस तरह से इसको स्क्वीज़ करेंगे ऐसे।
अपोजिट डायरेक्शन में। इससे क्या होगा, ये अच्छे से फिक्स हो जाएंगे इसके किनारे और इसका एकदम परफेक्ट शेप आ जाएगा। ये देखिए इस तरह से, यही शेप हमें चाहिए है दही के शोलों का। तो इसके लिए आपको एक पॉलीथीन की ज़रूरत होगी जिससे कि ये टाइटली रैप हो जाएगा। तो मैं आपको फिर से दिखा देती हूँ। थोड़ा सा पानी स्प्रिंकल करेंगे स्लाइस के ऊपर और इसको बेल लेंगे और किनारों पर थोड़ी सी लई लगा देंगे जिससे कि अच्छे से सील हो जाएंगे। तो लई लगाना ज़रूरी है और चारों तरफ लगा लीजिएगा हल्की हल्की सी। अब पॉलीथीन के सेंटर में इसको रखिएगा और जो मिक्सचर है उसको इस तरह से रखिएगा कि किनारे आपके दोनों साइड से थोड़े थोड़े से बचे रहें, क्योंकि किनारों से इसको चिपकना है। अब इसको इस तरह से अंदर की तरफ करते हुए फोल्ड कर देंगे और अब पॉलीथीन के अंदर इसको रैप करके टॉफ़ी या फिर कपड़े की तरह इसको स्क्वीज़ कर देंगे, जैसे कि टॉफ़ी रैप होती है या फिर जैसे कि कपड़ा आप निचोड़ते हैं, बस इस तरह से। बस किनारों को पकड़ना है आपको, सेंटर से नहीं पकड़िएगा वरना जो आपकी फिलिंग है वो बाहर आ जाएगी। सिर्फ किनारे से पकड़ेंगे और इस तरह से दही के शोले तैयार हो जाएंगे। अब मीडियम फ्लेम पर हम तेल को गर्म कर लेंगे और जब तेल प्रॉपर गर्म होगा ना तभी हमें इसके अंदर ये अपने दही के शोलों को डालना है। और अब हमें मीडियम फ्लेम पर ही इसको फ्राई करना है। तेल का टेम्परेचर बिल्कुल भी डाउन नहीं रखिएगा। अगर थोड़ा सा भी टेम्परेचर डाउन होगा तो ये जो स्लाइस है ये बहुत सारा तेल एब्जॉर्ब कर लेता है। तो मीडियम हॉट तेल में डालेंगे तो बस ये एकदम क्रिस्पी होगा और तेल बिल्कुल भी अंदर से जज्ब नहीं करेगा, अंदर तक जज्ब नहीं करेगा। बस मीडियम फ्लेम पर साइड्स को टर्न करते हुए इसको गोल्डन और क्रिस्प हो जाने तक हमें फ्राई कर लेना है। बस इस बात का ध्यान रखिएगा ये दोनों साइड से एकदम टाइटली पैक हो, खुला हुआ नहीं होना चाहिए, वरना फिर फिलिंग जो है वो तेल के अंदर आ जाएगी या फिर तेल जो है वो ये दही के शोलों के अंदर चला जाएगा, जिससे कि टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो बस यहाँ पर हमारे दही के शोले बनकर तैयार हैं और जितना मिक्सचर है इसमें हमारे पाँच से छः दही के शोले बनकर तैयार हो जाएंगे। और ये हमारे एकदम क्रिस्पी और करारे दही के शोले तैयार है। एकदम गर्मा गर्म आप इनको सर्व कीजिए, बहुत अच्छे लगते हैं। और इस तरह आप सुन भी सकते हैं ये कितने क्रिस्पी हैं बाहर से और अंदर से जो फिलिंग का टेस्ट है ना वो लाजवाब है, बहुत ही अच्छे बनकर ये रेडी होते हैं। तो एक थोड़ी सी डिफरेंट रेसिपी है, रेगुलर जो आप पकौड़े वगैरह बना रहे हैं उससे थोड़ी सी अलग है, तो ट्राई करें इसको और मुझको ज़रूर बताएं कि आपके दही के शोले कैसे बनकर तैयार हुए। और अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।